जो दोस्तो आगे हैं में पहले टो हम अन बॉक्स करेंगे इस बॉक्स को यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑवर लेज की तरफ से सूपी माहा का ऑवर लेज हाईलाइट वो दिखाया गया है एंड यहाँ पर आप देख सकते ह lucr एक कार्ड दी गई है लिखा है वार्मिस टूआल कम फ्रांट टीम अवलेस कुछ इसको अम रखते साइड में है टयूँ यहां पर एक डीगे है पर्ट भी उसको भी हम साइड में रखेंगे यहां पर हम इस पीशारिट को बाई निकालेंगे अन यहां पर आप देख सकते हैं सुपीमा कॉट्वन जो की है वर्ल्ड स्फाइनेंस्ट कॉट्वन और उसके बाद ओवरलेज की तरब से एक लोगो मतलब उसके पीछे सिर्फ ओवरलेज एंड हंडेड परसंट सुपीमा कॉट्वन ही लीगई है उनकी वेबसाइट दी गई है एड़ उसके ब अगर आप बैक में देखेंगे तो यहां पर एक पीन से चिपकाई गई है यह लोगो एंड और सब कुछ को खुल गया यह एक बहुत ही अच्छी थॉट है किसी भी फैब्रिक या फिर कॉटन कंपनी के लिए क्योंकि हम जब टीशर्ट को अन्बॉक्सिंग करते हैं या फिर ह तो भी हम साइड में रख देंगे एंड उसके बाद हम चेक करेंगे इस टीशर्ट की क्वालिटी को और आप देख सकता है इस टीशर्ट की बैक में एक वर्लिस की तरफ से लोगो दी गई है और कहीं पर भी कुछ नहीं है सिर्फ यहां पर और एक लोगो दी गई है जो की बहुत ही सिंपल बहुत ही 3D लुक देती है आपकी टीशर्ट को इस टीशर्ट की क्वालिटी बहुत क्रीमियम है और बहुत घड़ी क्वालिटी की चीज़ है यह क्योंकि आप अगर बजार में खरीब होगे तो यह करीब और सी भी ब्रैंड का रेड हजार से दू हजार त अगर आप एक कोड को मतलब गिफ कोड के लाइक आप यूज करो बंडर बीट्स वह कोड है मैं नीचे वीडियो पर भी दे दूंगा और आप लोग जा के उसको चेक करिएगा ओविएसली यह टीशर्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी है बट फर्स्ट इंपर आपको लग अच्छे एक 3D लोगो दी गही है जो की बहुत अच्छी फिलिंग है थी मुझे यह वीडियो मेरा एकस्पिसर फ्रेंड आया है सौरी मैं आपको दिखाती हूँ तो इस आप जुगाड वाली वीडियो तो नेक्स्ट में सब कुछ बताएंगे तो यह था हमारी आज की एक बॉय हो या फिर जीम प्रेंडर हो या फिर जीम पर जाते हो कुछ भी हो यह टी-शिर्ट टोटली स्ट्रेचबल टी-शिर्ट है अगर आप इसको यूज करोगे तो आपको तभी पर चलेगा कि इसकी डियाबिलिटी इसकी और ज्यादा लश्चर कैसी है एंड इसकी य रुटली आणमौर्पस्ट वीडियो इकसा दिखा दिया तो दोस्तो हाज का वीडियो बस ऐसा ही था इस टाइब की वीडियो और पाने के लिए लाइक करये इस वीडियो को एण हमारी चैनल को सास new's and YouTube कि यानल को सब्सक्राइब करूए 2020 कर दो तो झाल झाल